असलाम अलेकुम वियोर्ज, मैं हूँ पराज जवेद और आप देख रहे हमारा यूट्यूब चैनल Cooking with Chef पराज उमिद करता हूँ आप सब लोग खेरियत से होंगे और हमारी इन वीडियोज को देख रहे होंगे वियोर्ज, आज की इस विलोग में आपको दिखाने जा रहा हूँ दुबाई फेस्टिरल सजी के अंदर फायवर्क्स और इसके बाद इन का फॉंटेन का भी जो एक आर्ट है वो बहुत खुक्सूरत है और साथ साथ इसमें मुजिक भी है तो बहुत तरी एक्टिविटी एक विलोग में आपको देखने में मिलेंगी तो आपको दिखाएंगे इस साइट पे यहां पर क्या कुछ होने वाला है तो आप इस ब्लॉग को एंड तक जरूर देखिएगा तो अभी मैं आपको इसका थोड़ा व्यू दिखाऊंगा और बेसिकली मैं मॉल की बैक साइड पर हूं तो यह है और यहां से मैं सिर्फ आपको दिखाने के लिए लाया हूं कि यहां पर फाइवर्स और फॉंटेन का मुचल कि बैक सेट पे जो शो होता है कि बैक से तो यह तो यहां आपको यहां दो यहां आपको इसका दोड़ है लेजर लाइट्स का कमाल रखें आप यहाँ पर लेजर लखें वेजर टाम को और है यहाँ पर का खाम हो रहाँषियार इर लाइब कि शिखिया नहां यहाँ नहाँखिया है व्हाँ हूं झाल इया loving Okay झाल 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 काफी बड़ा सिस्टेम है यह काफी बड़ा सिस्टेम है क्योंकि दुबई मौल को और है लेकिन इसकी बात और है यह बहुत है क्योंकि कि बड़ीक बार खाजिए गट्रे की बड़ें कि तो और है यह बड़ा फिस्टेम है क्यों कि बड़िया क्योंकि दुब पूर्ण फिल्बन के खाह पें जुर्वी को था ? फैस्किवल आरीना में? नहीं ही भी? इसका जो आपना है नहीं, आरीना सबस्टेशी करति तो करते हैं जाओ कहा था है कि थैस्टिवल स्टूल वालो कह था वहा पें शोल लगवा था वाव अबको देडिगे से वाव, हुआ है जब देएएगा है वाव, है जब फटी तेम झाल झाल आप सकने कि याओ कर्णक डुक και याओ कर्णका याओ गुणर 및 प्लापटे जिसंते जिसे दो ठजा Whenever you're on. वार भुदाने कfillू के लुदा से एलाही कोसे बिसे लुदार्ट कर दो कर दो, जो कर दो पर दो कर दो प्योच्य कर दोराए भान करते हैं कि अज आज आज आपको अच्छा विलॉग दिखाया जिसमें मैंने आपको पॉंटें दिखाया और पाटी पावस पठाखेया पटुगे तो आख से देखने का तो मज़ा ही हो रहता है लेकिन आपको इतना व्यू दिखा जिता हूं कि जिसमें आपको अच्छे सा मिल जाते हैं तो हमारी इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा सब्सक्राइब कीजिएगा को क्लिक किर जीगा ताकि आने वाली असी हर विलॉग अब तक पहुंच सगें अपना अपनी फैमिली का बहुत सा ख्यार रखे इंशाला आपसे दोबारा मुलागात होगी किसी अच्छे विलॉग के साथ मुझे इजादत दें फिर मिलूगा ख्यार लेके लोगा